पर यह सरकार बंगाल चुनाव के बाद गिर जाएगी और खत्म भी हो जाएगी।
ऐसा क्या तकनीक?
नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के बाद लालू के हनुमान ने ये दावा कर दिया है और ऐलान कर दिया है कि बंगाल चुनाव के बाद Nitishkumar की सरकार गिर जाएगी। उन्होंने कहा कि Nitishkumar भले ही मुख्यमंत्री बन गए हों, लेकिन जैसे ही बंगाल चुनाव संपन्न होगा बीजेपी दबाव बनाना शुरू करेगी और बीजेपी की वजह से Nitishkumar की सरकार गिर जाएगी। सबसे पहले आप Surendra Yadav का बयान सुनिए।
देखिए, तबीयत तो उनका खराब शुरू से ही चलते आ रहा है और अभी भी तबीयत खराब है उनका, और हमको लगता है कि अभी थोड़ा वक्त लगेगा और ठीक होने में। और डॉक्टर लोग मेहनत कर रहे हैं और ऊपर वाला के इच्छा होगा तो स्वस्थ जल्दी हो जाएंगे।
अच्छा, bihar चुनाव के बाद पहली बार एक कदावर नेता, बड़ा नेता के यहाँ पर आए मिलने के लिए, क्या कहा लालू जी चुनाव को लेकर?
देखिए, अब चुनाव खत्म हो गया, अब चुनाव के बारे में लालू जी क्या बोले
नतीजा बोले होंगे ना कुछ तो।
ना, क्या बोलेंगे? आप जानना क्या चाहते हैं से ना पूछिए, क्या जानना चाहते हैं से ना खोल के बोलिए।
जिस तरह से खींचातानी हो रही है, बात विवाद चल रहा है bihar में, इसको लेकर क्या कह रहे थे वो राजनीतिक?
देखिए, अभी हम लोग कोई जल्दीबाजी में है नहीं। bihar में बहुत भारी इस बार बेईमानी किया है 3 बजे दिन के बाद, और प्रजातंत्र रह नहीं गया है bihar में और ना लोकतंत्र रह गया है। पर यह सरकार बंगाल चुनाव के बाद गिर जाएगी और खत्म भी हो जाएगी।
ऐसा क्या तकनीक बता दिया लालू जी ने कि bihar बंगाल चुनाव बाद गिर जाएगी सरकार?
देखिए, उसमें हम लोग के कोई जोर और ताकत नहीं लगाना है। लालू जी को उसमें बहुत दिमाग इस्तेमाल नहीं करना है।
अच्छा,
क्या है Nitishkumar आज की तारीख में, क्या उनके पास है, मैं जानना चाहता हूँ क्या है।
सत्ता,
बस बस ना, और कोई पद, और कोई पद।
मुख्यमंत्री हैं तो मुख्यमंत्री से बड़ा लोकतांत्रिक पद क्या है bihar में?
ठीक बात है, हम आपका बात मान गए।
जी
ये मुख्यमंत्री रहेंगे जब तक बंगाल चुनाव है ना तब तक।
हाँ,
जैसी बंगाल चुनाव होगा ना, बीजेपी गिरा देगा।
फिर उसके बाद
अब उसके बाद देखा ना जाएगा, उसके बाद के बाद में बतावेंगे। पर आपको जो हम बोल दिए,
जी
ये 35 साल के हमको अनुभव है। 8 बार चुनाव हम लगातार लालू जी के आशीर्वाद से हम चुनाव जीते हैं। इस बार tejashwi जी हमको चुनाव जीता है, चुनाव जीता के लाए हैं।
तो आपने सुना कैसे Nitishkumar पर हमलावर नजर आ रहे थे और इसके साथ उन्होंने लालू प्रसाद यादव की सेहत को लेकर भी ये बातें रखी कि लालू प्रसाद यादव की सेहत अभी बेहतर है और लगातार डॉक्टर्स जो हैं उनकी सेहत को लेकर मॉनिटरिंग कर रहे हैं। आपको बता दें कि शनिवार का दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने का दिन होता है। हालांकि जब से उनकी शिफ्टिंग हुई केली बंगले से रिम्स के पेइंग वार्ड में, उसके बाद फिर से मुलाकात का जो सिलसिला है वो जारी हो गया, क्योंकि इससे पहले जब वो केली बंगले में थे वहां पर सुरक्षा व्यवस्था में थोड़ी सी ढील दी गई थी, लेकिन उसके बावजूद कोई भी उनसे मिल नहीं पा रहा था। लेकिन जैसे उनकी शिफ्टिंग फिर से दोबारा पेइंग वार्ड में हुई, उसके बाद से पहला मौका था जब आरजेडी के 3 कद्दावर नेता उनसे मुलाकात करने पहुंचे और उन्हीं में से एक Surendra Yadav जो कि लालू के हनुमान हैं, वो भी उनसे मुलाकात करने रांची के रिम्स में पहुंचे। जैसे ही मुलाकात करने के बाद वो बाहर आए, उन्होंने लालू प्रसाद यादव से क्या कुछ बातचीत हुई उसे बताया और उसके साथ उनके सेहत को लेकर भी कहा कि अभी उनका जो स्वास्थ्य है वो बेहतर है। लेकिन इन सब के बीच उन्होंने बड़ा दावा कर दिया है कि बस 3 महीने का इंतजार कीजिए, Nitishkumar की सरकार गिरनी तय है। बंगाल चुनाव के बाद बीजेपी के वजह से Nitishkumar की सरकार गिरेगी। अब देखना होगा कि लालू प्रसाद यादव के हनुमान ने तो दावा कर दिया, लेकिन बीजेपी और जेडीयू की तरफ से पलटवार में क्या कुछ सामने आता है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे news4nation। नमस्कार।